retina में यदि होल हुआ है तो उसका ट्रीटमेंट क्या होता है? ये बहुत सारे पेशेंट्स हमसे पूछते हैं, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं हमारे पास, फ़ोन कॉल्स आते हैं। सो आज हम यही डिस्कस करेंगे, retina में होल अगर हुआ है तो उसका क्या मैनेजमेंट होता है। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। retina यानी आंख का पर्दा आंख का one of the most important part है। यही वो पार्ट है जो आंख में पड़ने वाली लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है, जो आंख की नस के थ्रू ब्रेन तक पहुंचती है और हमें दिखाई देता है। retina एक बहुत ही सेंसिटिव स्ट्रक्चर होता है और इसके अंदर बहुत सारी अलग-अलग तरह की बीमारियां हो सकती हैं। उसमें वन ऑफ the common बीमारी होती है retina में होल होना। retina में होल या तो सेंटर वाले पार्ट में भी हो सकता है, उसे हम कहते हैं मैक्यूलर होल, या वो पेरिफेरल वाले पार्ट में यानी retina का जो बाहरी हिस्सा है उसके अंदर भी हो सकता है। इस कंडीशन में हम उसको अट्रोफिक होल या फिर रेटिनल ब्रेक या रेटिनल टेयर के नाम से जानते हैं। दोनों का बहुत अलग-अलग मैनेजमेंट होता है, इसलिए इनका डिफरेंस जानना ज़रूरी है। यदि retina के सेंटर में होल हुआ है, मैक्यूलर होल यदि हुआ है, सो उसका treatment most of the cases में सर्जरी द्वारा करा जाता है। इसमें हम विट्रेक्टमी सर्जरी या एम आई वी एस सर्जरी करते हैं, जिसमें हम अंदर का जेल retina का साफ करते हैं, फिर उसके retina के ऊपर जो मेम्ब्रेन्स बनी हुई हैं उन मेम्ब्रेन्स को क्लियर करते हैं। आ, एक स्पेशल तरह का स्टेन यूज़ करके इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन को पील ऑफ करते हैं और अंदर गैस डाली जाती है। आ, इसके कुछ दिनों तक पेशेंट को हम उल्टा लेटने का एडवाइस करते हैं, जिससे कि बहुत अच्छे चांस होते हैं कि आपका मैक्यूलर होल क्लोज हो जाए। सो, ये तो सेंटर में अगर होल होता है मैक्यूलर होल, उसका मैनेजमेंट रहता है। बहुत रेयर केस में हम मैक्यूलर होल का कभी-कभी नॉन सर्जिकली भी वेट करते हैं कि वो अपने आप हील हो जाए, स्पेशली अगर यंग एज में चोट के कारण आ, होल बना है, सो 50% केसेस में चांस होता है कि वो क्लोज हो जाए। यदि होल बहुत छोटा है, उसका साइज़, उसका जो डायमीटर है वो बहुत छोटा है, ऐसे केस में भी लगभग 50% चांस होता है कि वो या तो बढ़े नहीं या फिर वो अपने आप क्लोज हो जाए। सो, ऐसी स्पेशल कंडीशंस में हम बिना सर्जरी के भी मैक्यूलर होल का मैनेजमेंट करते हैं, बट वो बहुत रेयर होती है। कुछ ड्रॉप्स भी आई हैं आजकल मैक्यूलर होल के मैनेजमेंट के लिए, बट उनका अभी प्रूवन इफेक्टिवनेस हमें वेट करके देखना चाहिए। दूसरी तरह का जो होल retina में होता है वो पेरिफेरल पार्ट में हो सकता है। इस तरह के होल को हम अट्रोफिक होल कहते हैं या ऑपरक्यूलेटेड होल कहते हैं। इसमें बेसिकली क्या होता है कि retina का जो कंटिन्यूटी है वो ब्रेक हो जाती है। पेरिफेरल retina बहुत थिन होता है और retina पे अगर किसी भी तरह का फोर्स आ रहा है, या तो बाहर की तरफ से आ रहा है चोट की वजह से, या आँख को मसलने की वजह से, या फिर अंदर से ही वो फोर्स जनरेट हो रहा है, जैसे कि जिनका हाई नंबर होता है और जिनकी आँख लंबी होती जाती है, ऐसे केस में retina पे स्ट्रेचिंग फोर्सेज आते हैं और ये होल बन सकते हैं। कभी-कभी ये जेनेटिक भी होता है और पर्दे में पहले से पतले एरियाज़ होते हैं जिनको हम कहते हैं लैटिस डिजनरेशन, उसमें भी इस तरह के होल बन सकते हैं। मैक्सिमम केसेस में ये होल अपने आप बनते हैं और कुछ केस में ये चोट वगैरह की वजह से भी बन सकते हैं। सो, इस तरह के होल्स का जो मैनेजमेंट है, यदि टाइम पे उन्हें डिटेक्ट कर लिया गया है और retina वहाँ से डिटैच नहीं हुआ है, सिर्फ होल बना है, सो ऐसी कंडीशन में हम उसका लेज़र द्वारा ट्रीटमेंट करते हैं। ऐसी कंडीशन में हम आ, जो होल है उसके आसपास ग्रीन लेज़र से एक बाउंड्री बना लेते हैं, एक बैरियर बना देते हैं। ये एक नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट है, इसमें कोई सर्जरी नहीं होती है। एक मशीन होती है लेज़र मशीन, उस पर हम बिठा के या लिटा के इसको करते हैं और एक बार जब वो लेज़र हो जाता है सो आगे फॉर लाइफ वो एरिया हमारा वीक से स्ट्रांग हो जाता है, वहाँ से फिर retina डिटैचमेंट के चांसेस नहीं रहते हैं। ये बात समझनी ज़रूरी है कि जो होल है वो लेज़र के बाद क्लोज नहीं होता है, वो बंद नहीं होता है। लेज़र के वजह से उस होल के आसपास एक तरह से बाउंड्री बन जाती है, या एक लक्ष्मण रेखा जैसी आप मान लें, या वेल्डिंग जैसा समझ लें इसे, जिससे कि वहाँ पे सील बन जाती है और आगे जाके retina में बड़ी प्रॉब्लम आना, जैसे retina डिटैचमेंट होना, उससे हम बच जाते हैं। इस लेज़र को करने से आपकी नज़र पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ना वो बढ़ती है ना घटती है, ना चश्मे के नंबर पे कोई फ़र्क पड़ता है। ये एक बहुत ही शॉर्ट प्रोसीजर होता है। एक expert retina specialist 10 to 15 minutes में इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। ये मोर और लेस एक पेन पेनलेस प्रोसीजर रहता है, स्लाइट डिस्कम्फर्ट रहता है जस्ट ड्यूरिंग द प्रोसीजर. बाकी इसके अलावा सर्ज ये लेज़र के बाद या हमें कोई स्पेशल प्रिकॉशंस रखने की ज़रूरत नहीं रहती है, क्योंकि एक सर्जरी नहीं होती। आप अपने रूटीन काम उसी दिन से या नेक्स्ट डे से शुरू कर सकते हैं। सो, सेंटर में यदि होल बना है मैक्युलर होल, तो उसका सर्जरी द्वारा ट्रीटमेंट होता है। पेरिफेरल पार्ट में retina के बाहरी हिस्से में अगर होल बना है तो उसका लेज़र से ट्रीटमेंट करा जाता है। हाँ, यदि retina होल पेरिफेरी में बना है और उसकी वजह से डिटैचमेंट शुरू हो गया है, पर्दा अपनी जगह से हटने लगा है, सो ऐसे केस में हम सर्जरी के लिए ही जाते हैं। ऐसे केस में लेज़र बहुत बार इफ़ेक्टिव नहीं रहता है, सो ऐसे केस में सर्जरी करके पर्दे को वापस अटैच करना ही बेस्ट ऑप्शन रहता है। सो, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।